रोकरेंगे अगली बड़ी कबर के ओर बड़ी जानकारी आ रही है वो आपको यह पर बताने जो आ रहे हैं बड़ी जानकारी इस बीच आ रही है बलब गर्स सक्टतीन के गोदाम में भीशन आग लगी है इस वक्त की बड़ी कबर पुलिस और पार ब्रिगेट मौके पर पुलिस और पार ब्रिगेट की गारिया जो है वो मौकी पर पहुंची है फार ब्रिगेट ने आग पार कड़ी मश्रक्त के बाद काबू पाया है गोदाम में भारी नुकसान हुआ है सेक्रतीन के गोदाम में यह आग लगी और देखते ही देखते आग की जो लपते हैं कैसे आग लगी जी देखे मैं आपको बता दू कि पुलिस के मुझावे के कहना है कि किसी नर्षा करने वाले वैस्टी में आग लगाई और इस पर करीवन ती से पतास लाग तक का नुक्तान हुआ है और पुलिस जांक में फिलाल लगी हुई है जी अदर में क्या जान की भ बताय जा रहे लगने के जी देख जी मैं बतादू आग लगा दिया जी तो गोदाम में काफे नुक्सान हुआ है गनीमत ये रही कि जिस दौरान यहादसा हुआ वहां कोई मौझूद नहीं था और पुलिस और फार बिगिट मौके पर पहुँची है आग पर काबू पा ल यह जो गारिया है मौके पर पहुंची है गोदाम में भारी लुकसान बताया जा रहा है सेकरतीन के एक गोदाम में यह आग लगी है वलबगर का यह मामला जहां पर बड़ी ख़बर आ रही है पॉलस और फार ब्रिगेट की टीमें मौझूद है फार ब्रिगेट आग पर काब काबू पाया है यह बड़ी ख़बर आपको बता रहा है फार ब्रिगेट ने आग पर काबू पाया है तो जानकारी मिल रही है कि किसी ने यहां पर जान मुझ की इस गोदाम के पास आग लगाई है जिसकी वज़े से आग जो है उसने भीशेन रूप ले लिया और देखते ह पूरा गोदाम जल कर राख हो गया